हेलो बच्चों, आज हम लोग सेट्स का थोड़ा सा Subsets के बारे में पढ़ेंगे, इंटरवल के बारे में पढ़ेंगे, Power set के बारे में पढ़ेंगे और universalset के बारे में पढ़ेंगे। यदि ये हम इतना पूरा पढ़ लेते हैं तो मेरा Exercise 1.3 होने में कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं टाइम बिना वेस्ट किए हुए। सबसे पहले हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं आज, टुडे आज हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं Subsets, ठीक है। उसके बाद पढ़ने वाले हैं बच्चों Intervals, उसके बाद पढ़ने वाले हैं बच्चों Power set, और लास्टली हम लोग क्या पढ़ेंगे, universalset. यानी आज हम लोग को यही चार टॉपिक पढ़ना है, subset, intervals, power set and universal set, ठीक है बच्चों। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, सबसे पहले हम लोग सबसेट के बारे में पढ़ेंगे। चलिए आइए देखिए बच्चों, सबसे पहले हम लोग का सबसेट आ गया। सबसे पहले जानेंगे ये सबसेट होता क्या है भाई। सबसेट, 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 सबसेट होता क्या है। देखिए सबसेट क्या लिखा हुआ है, सबसेट, यानी सबसेट कहने का मतलब हुआ, सब मतलब क्या होता है, सबसेट का मतलब क्या समझ रहे हो आप, यानी कि सेट का पार्ट, यही ना है सबसेट का मतलब, यही ना है सेट का पार्ट। सबसेट का मतलब यही हुआ सेट का पार्ट, यानी सबसेट, यानी वो भी सेट ही है, सेट का एक पार्ट। अच्छा सेट का पार्ट क्या होगा, सेट का पार्ट भी एक सेट ही होगा ना। सबसेट कहने का मतलब हुआ सेट का एक पार्ट, और सेट का एक पार्ट भी क्या होगा, वो भी एक सेट होगा। तो यहां से हम सबसे पहले ये जानेंगे कि सबसेट को हम बोलते क्या हैं। इस सबसेट भी एक तरह का सेट है, सबसेट भी क्या है, subset is also a set, ठीक है। किसी सेट का सबसेट भी एक सेट होगा, ठीक है। जैसे, और ये सबसेट एक सेट होता है, और क्या जानेंगे, जैसे मान लीजिए कि आपको बोला जा रहा है, यदि आपको कोई बोले कि ए, यदि कोई बोले ए, यदि ए बी का सबसेट है, बी का सबसेट है, यदि ऐसा दिया हुआ है सेट ए जो है सेट बी का सबसेट है, तो क्या कंडीशन रहना चाहिए भाई, यदि ए बी का सबसेट है तो कंडीशन क्या रहना चाहिए, कंडीशन बस एक ही रहना चाहिए कि ए क्या, ए का सारा एलिमेंट, ए का सारा एलिमेंट्स बी में होना चाहिए, बी में होना चाहिए। यदि ए का सारा एलिमेंट बी में होगा तो इस, यदि ए का सारा एलिमेंट हमारा यदि इस ए का सारा एलिमेंट हमारा बी में होगा तो इसे क्या बोलेंगे कि ए हमारा सबसेट है बी का। ठीक है बच्चों, यदि ए का सारा एलिमेंट बी में है तो हम लोग क्या बोलेंगे, बी जो है, ए जो है बी का सबसेट है। जैसे देखो थोड़ा सा ये, जैसे मान लो ए बराबर मेरा दे रखा है, जैसे मान लो ए बराबर मेरा दे रखा है टू कॉमा थ्री, ठीक है बच्चों, और जो हमारा बी बराबर है एंड जो बच्चों बी बराबर दे रखा है, बी बराबर दे रखा है मेरा, बी बराबर दे रखा है एक दो तीन, तो क्या यहां से हम बोल सकते हैं कि ए बी का सबसेट है? क्या नहीं बोल सकते ए बी का सबसेट है? देखिए क्यों, ए का सारा एलिमेंट बी में यदि होगा तो ए बी का सबसेट होगा, यदि ए का सारा एलिमेंट बी में होगा तो ए बी का सबसेट होगा, यही बोल रहा है ना, सुनिए इसको ध्यान से, यदि ए का सारा एलिमेंट बी में होगा तो ए बी का सबसेट होगा। ठीक है बच्चों, यहां देखिए क्या है मेरे पास, दो, इसमें भी दो है, ठीक है, इसमें तीन, इसमें भी तीन, यानी ए का सारा एलिमेंट, ए का सारा एलिमेंट बी में है। यहां से कह सकते A is a subset of B, कह सकते हैं ना ऐसा। अच्छा एक चीज और, क्या बी का सारा एलिमेंट ए में है? क्या बी का सारा एलिमेंट ए में है? देखते हैं, एक, एक तो भाई ए में है ही नहीं, एक जो है वो तो ए में है ही नहीं, एक इधर है लेकिन एक में, ए में ए है ही नहीं। तो जब बी का सारा एलिमेंट ए में नहीं है तो क्या बोलेंगे, बी जो है ए का सबसेट नहीं है, B is not a subset of A. Subset कब बोलेंगे, यदि ए का सारा एलिमेंट बी में रहे तो ए को बोलेंगे कि ए जो है बी का सबसेट है। यदि ए का सारा एलिमेंट बी में नहीं रहे तो बोलेंगे जो ए है वो बी का सबसेट नहीं है। जैसे इसमें देखिए ए का सारा एलिमेंट बी में था तो बोले A is a subset of B, A B का सबसेट है। बी का सारा एलिमेंट ए में नहीं है तो हमने क्या बोला, B is not a subset of A. ठीक है बच्चों, चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इतना ये जो लैंग्वेज लिखा है हमने, इसको थोड़ा सा और देखिए, ये जो लैंग्वेज हमने लिखा है A is a subset of B, A is a subset of B, B is not a subset of A, एक मिनट थोड़ा सा ये समझिए इसको, इसको यहां से थोड़ा आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं समझाता हूं। देखिए बच्चों, यदि यहां आपको लिखा है A is a subset of B, B is not a subset of A, इतना न-, लिखने के लिए एक हम सिंबल का यूज करते हैं, सबसेट का एक सिंबल यूज करते हैं। अब लिखना है हमको A is a subset of B, तो हर जगह हम लैंग्वेज तो नहीं लिख सकते ना, मैथ, मैथ है ना, मैथ में हर जगह हम लैंग्वेज नहीं यूज करते। तो इसके लिए इस, इस पूरे सेंटेंस को हम कैसे लिख सकते हैं, देखिए बच्चों, ये जो पूरा सेंटेंस है A is a subset of B, इसको कैसे लिख सकते हैं बताइए। ये जो पूरा सेंटेंस है A is a subset of B को लिख सकते हैं हम A is a subset of B. यदि ऐसे लिख दिए, यदि ये साइन होता है सबसेट का, ये, ये ऐसे करके ऐसे, यही हमारा सबसेट का साइन है, तो इसको क्या पढ़ेंगे, इसको क्या पढ़ेंगे, इस पूरे को क्या पढ़ेंगे बताइए बच्चों, इसको पढ़ेंगे A is a subset of B. अच्छा बच्चों, जब ये तो हमने पढ़ लिया, is a subset of B को हमने ऐसे पढ़ लिया, यहां लिखा हुआ है B is not a subset of A, तो पहले इसको कैसे पढ़ेंगे, नॉट है, यानी कि चलिए इसको देख लेते हैं, इसको कैसे लिखेंगे बच्चों। देखिए ये वाला जो हमारे पास है, आइए एक मिनट देखते हैं इसको। जो बच्चों ये वाला हमारे पास है, थोड़ा इसको देखिएगा, ये वाला नीचे वाला, इसमें क्या बोल रहा है, B is not a subset of A, तो इसको ऐसा लिख सकते हैं बी सबसेट नहीं है ए का, बी, और इसको कैसे क्या पढ़ा जाता है, जब भी क्रॉस ऐसे लिख के, जैसे इक्वल टू को लिख के ऐसे कर देते थे, क्या पढ़ते थे हम लोग, इक्वल टू को लिख के ऐसे क्रॉस करते थे, नॉट इक्वल टू, ये बिलोंग्स टू को ऐसे करके ऐसे कर दिए थे, डज नॉट बिलोंग्स टू। उसी तरह से यहां, यहां था A is a subset of B, यहां क्या होगा, B is not a subset of A, काट देंगे तो नॉट लग जाएगा। ठीक है बच्चों, ये बच्चों हो गया हमारा सबसेट का मोटा मोटी डेफिनेशन। और चलिए मैं लो, हम लोग आगे समझते हैं थोड़ा। ठीक है बच्चों, आइए आगे देखते हैं थोड़ा, बड़ा इजी चैप्टर है, हम लोग बहुत धीरे धीरे करते हुए ऐसे आगे बढ़ते चले जाएंगे। देखिए क्या है, बोल रहा है subset is a set itself, ये बताया ना हमने, सेट होता है खुद में वो एक। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, टाइम नहीं वेस्ट करते हैं क्योंकि हम लोग को बहुत सारी चीजें करनी है ना। ठीक है आइए, दूसरा बच्चों क्या बोल रहा है, हाँ इसको थोड़ा सा ये समझते हैं। देखिए बच्चों क्या बोल रहा है इसमें, इसमें बोल रहा है ए सेट एक्स। देखिए जो जो इंपॉर्टेंट रहता है उसको मैं अंडरलाइन, अ, या तो बोल्ड कर देता हूं या तो फिर उसको कलरिंग कर देता हूं। ठीक है बच्चों, तो वहां आप लोग ज्यादा ध्यान दीजिएगा। देखिए क्या है, a set X is said to be a subset of set Y. एक सेट एक्स को सेट वाई का सबसेट तब बोलेंगे जब if each and every element of set X is an element of Y. वही लिखा हुआ जो हम बताए। दे-, देखिए इसको, इसका मतलब क्या हुआ, एक सेट एक्स को हम सेट वाई का सबसेट तब बोलेंगे जब सेट एक्स का सारा का सारा एलिमेंट सेट वाई में रहे। समझ में आया? एक सेट एक्स को हम सेट वाई का सबसेट तब बोलेंगे जब सेट एक्स का सारा का सारा एलिमेंट सेट वाई में रहे। वही लिखा हुआ है, a set X is said to be subset of set Y. एक सेट एक्स को सेट वाई का सबसेट तब कहा जाएगा इफ, अगर each and every element of set X, यदि सेट एक्स का प्रत्येक एलिमेंट वाई का एक एलिमेंट है। ठीक है बच्चों, यही समझाया हमने, यदि सेट एक्स का सारा का सारा एलिमेंट वाई का एलिमेंट है तो जो सेट एक्स है वो वाई का सबसेट है। आप लोग ध्यान से धीरे धीरे सुनिएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों हम लोग। जैसे एग्जाम्पल इसमें देखते हैं, चलिए आइए एग्जाम्पल को थोड़ा समझ ले। ऐसा मैंने समझा रखा है बट फिर भी थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए, इफ सेट एक्स बराबर one comma two and set Y बराबर one comma two comma three, we can say that set X is a subset of set Y. क्या बोल सकते हैं? सेट एक्स में एक है, एक इसमें भी है, एक इसमें भी है, ठीक है बच्चों, दो है, दो इसमें भी है, यानी का सेट एक्स का सारा का सारा एलिमेंट, सारा का सारा, दो ही एलिमेंट है ना, तो सारा का सारा हो गया। एक्स का सारा का सारा एलिमेंट सेट वाई के एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो यहां से क्या बोलेंगे, सेट जो एक्स है वाई का सबसेट है बच्चों। क्या बोलेंगे, set X is a subset of Y. अच्छा, इसको लिखेंगे कैसे, इसको ऐसे लिख दे सबसेट ऑफ वाई, कोई दिक्कत? ऐसे ही लिखेगा ना, लिखेगा ना। इसको कैसे पढ़ेंगे, X is a subset of Y, इसको ऐसे लिख सकते हैं ना। इसको पढ़ेंगे कैसे, X is a subset of Y. ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, टाइम नहीं वेस्ट करेंगे हम लोग, धीरे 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 करके आए थे आगे बढ़ते चले जाएंगे, ठीक है बच्चों। और बहुत अच्छे से हम लोग ये चैप्टर कंप्लीट करते जाएंगे, बस आप लोग मेरे साथ रहिए। आज इसको नहीं समझ में आ रहा जाके पिछला लेक्चर देख के आए। देखिए सबसेट इज डिनोटेड बाय ये, इससे डिनोट किया जाता है सबसेट को, ठीक है बच्चों। चलिए, और इसको यहाँ क्या कर सकते हैं बच्चों, यही कर सकते हैं, we can write the above example as X is a subset of Y, ठीक है बच्चों, ये सब समझ में आ रहा है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा। देखिए हम लोग के पास पहला एक क्वेश्चन आ चुका है, इस क्वेश्चन को थोड़ा हम लोग बनाएंगे। क्या बोल रहा है बच्चों इसमें, what are the subset of set of real number, what are the subsets of set of real number. बोल रहा है रियल नंबर का सबसेट क्या क्या हो सकता है। क्या बोल रहा है, what are the subset of set of real number, यानी रियल नंबर का सबसेट क्या क्या हो सकता है, बताइए मुझे। रियल नंबर क्या होता है, जितने भी नंबर हैं, जितने भी नंबर आपने पढ़ा है एक्सक्लूडिंग इमेजिनरी नंबर, यानी कि root two, root three, root four, root five, जितने भी नंबर, जो भी नंबर को हम नंबर लाइन पर शो कर दे सब रियल नंबर है, ठीक है। जिस भी नंबर को हम रियल रियल लाइन नंबर पर शो कर दे वो हमारा रियल नंबर है। अच्छा बच्चों मुझे थोड़ा ये बताइएगा, ये जो नेचुरल नंबर है, देखिए रियल नंबर कैसे शो करते हैं, ये नेचुरल नंबर है, जैसे मान लीजिए नेचुरल नंबर, ये जो नेचुरल नंबर का सेट है बच्चों, ये क्या कहां से चालू होता है, एक से चालू होता है और कहां तक जाता है, इन्फिनिटी तक जाता है। जिसको नहीं समझ में आ रहा जाकर पिछला लेक्चर देख के आइए, ठीक है बच्चों। ऐसे इसको लिखने की जरूरत नहीं होती, इन्फिनिटी लिखने की जरूरत नहीं होती, ठीक है बच्चों, वो समझ जाते हैं बच्चे। चलिए ये हमारा नेचुरल नंबर का सेट है। अच्छा बच्चों, ये जो नेचुरल नंबर का सेट है, ये क्या रियल नंबर का सेट सबसेट नहीं है? रियल नंबर क्या होता है? सारे नंबर जो भी आप पढ़ रहे हो, रेशनल, इरेशनल, नेचुरल, सब नंबर। तो क्या बच्चों यहाँ से आप एक चीज बता सकते हो मुझे, ये जो नेचुरल नंबर है, ये नेचुरल नंबर का जो सेट है, क्या नेचुरल नंबर का सारा का सारा एलिमेंट रियल नंबर है? क्या नेचुरल नंबर का सारा का सारा एलिमेंट रियल नंबर है? एक भी रियल है, दो भी रियल है, तीन भी रियल है, चार भी रियल है, पांच, छह, सात, आठ, इन्फिनिटी तक जो भी जाएगा सारा रियल नंबर होगा। तो नेचुरल नंबर का जब का सारा का सारा एलिमेंट रियल नंबर के एलिमेंट्स में आ रहे हैं, कहने का मतलब हुआ जितने भी नेचुरल नंबर हैं सारे रियल नंबर हैं। यानी कि नेचुरल एलिमेंट, नेचुरल नंबर का जो सेट है वो रियल नंबर का क्या है, सबसेट है। तो यहां से हम कह सकते हैं जो एन है, N is a subset of real number. Subset of real number किससे शो करते हैं बच्चों? आर। जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो जाके शुरू से देखते आइए, सब मैं शुरू में समझा रखा हूं कि आर को क्या बोलते हैं, इनको क्या बोलते हैं, ठीक है बच्चों, बोल्ड आर को क्या बोलते हैं। चलिए यहाँ क्या है बच्चों, ऐसे इसको रियल नंबर बोलते हैं आर को, इसको नेचुरल नंबर। तो यहाँ से बच्चों हमने देखा नेचुरल नंबर का सारा का सारा एलिमेंट रियल नंबर था, तो यहाँ से कह सकते जो नेचुरल नंबर का सेट है वो रियल, रियल नंबर का सबसेट है, N is a subset of real number. उसी तरह से बच्चों हम बोल सकते हैं इंटीजर क्या होता है, चलिए इसको मिटाते हैं अब। यहां से क्या हो गया, N is a subset of R. अच्छा इंटीजर क्या होता है बच्चों, dot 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 minus three minus two minus one zero one two three, ये होता है हमारे क्या बच्चों इंटीजर्स। इंटीजर्स होता है ना। अच्छा बच्चों ये इंटीजर का जितना का जितना नंबर है सारा क्या रियल नंबर से बिलोंग कर रहा है, माइनस तीन माइनस चार माइनस पांच माइनस दो एक जीरो जी एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कहने का मतलब हुआ है इंटीजर का जितना का जितना नंबर है सब रियल नंबर से बिलोंग कर रहा है। तो कह सकते हैं बच्चों जो इंटीजर है, इंटीजर का जो सेट है is a subset of real number. Subset का डेफिनेशन क्या बताया अभी, सबसेट ऑफ रियल नंबर, ऐसा कह सकते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों आगे बढ़ते हैं हम लोग थोड़ा। अच्छा बच्चों ये जो रेशनल नंबर है, रेशनल नंबर किससे शो करते हैं, क्यू से। रेशनल नंबर का सारा का सारा एलिमेंट रियल नंबर है। रियल नंबर कैसे बनता है, क्या बोलते हैं, रियल नंबर का डेफिनेशन क्या है, rational plus irrational is known as real. यानी रैशनल नंबर का सारा नंबर, रियल नंबर का, इरेशनल का सारा नंबर, दोनों को मिला दे तो रियल नंबर बनता है। तो क्या सारा रेशनल नंबर रियल नंबर है? तो कहने का मतलब हुआ कि each and every element of Q is an element of R, is an element of R. कहने का मतलब हुआ जो रेशनल नंबर का सारा का सारा एलिमेंट है वो एलिमेंट आर का, आर का एक एलिमेंट है। कहने का मतलब हुआ the set of rational number, या इसको ऐसे पढ़ सकते हैं, each and every element of rational number is an element of real number. जब ऐसा है तो बोल सकते हैं Q is a subset of R. चलिए बच्चों, यहां से हमने क्या क्या सीख लिया बच्चों, थोड़ा आइए जानते हैं। यहां से हमने सीख लिया एन सबसेट ऑफ आर। दूसरा हमने सीखा आई, एन का मतलब क्या हुआ नेचुरल नंबर, आर का मतलब रियल नंबर। इंटीजर किसका सबसेट है, ये भी आर का सबसेट था। क्यू किसका सबसेट था, ये भी आर का सबसेट था। ठीक है बच्चों, यही पूछ रहा ना what are the subset of the set of real number, तो रियल नंबर के ये सब सबसेट हो जाएंगे। अच्छा, क्यूसी ये भी क्या है, रियल नंबर का सबसेट है। क्यूसी को क्या बोलते हैं, क्यूसी को बोलते हैं सेट ऑफ इरेशनल नंबर। ठीक है बच्चों, क्यूसी को, अ, किसे शो करते हैं, सेट ऑफ इरेशनल नंबर होता है क्यूसी का मतलब। ठीक है बच्चों, ये सेट को क्यूसी से डिनोट किया जाता है, सेट ऑफ इरेशनल नंबर को। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो देखिए बच्चों, यहां से हमारा हो गया आंसर। आंसर क्या क्या हो गया बच्चों, यहाँ से हमारा, यहाँ से हमारा आंसर हो गया, यही सब जो आंसर है यही मेरा आंसर हो गया, ये, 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 यानी सेट ऑफ नेचुरल नंबर ये subset of R, set of integer ये subset of R, set of rational number ये subset of R, set of rational number ये सबसेट ऑफ आर। बच्चों चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। देखिए वन बाई वन करके हम लोग धीरे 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 बढ़ते चले जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। चलिए बच्चों आगे आइए। Now let us discuss two new term. चलिए अब हम लोग दो नए नए टर्म के बारे में बात करते हैं। कौन कौन से टर्म के बारे में बात करेंगे? पहला हम लोग प्रॉपर टर्म, हम लोग अब चलिए दो नया टर्म के बारे में बात करते हैं। पहला हम लोग किसके बारे में बात करेंगे? पहला हम लोग बात करेंगे प्रॉपर सबसेट के बारे में। अभी हमने किसके बारे में बात कर रहा था? अभी हम लोग सबसेट के बारे में बात कर रहे थे। उसके बाद बात करेंगे सुपर सेट के बारे में। चलिए आइए बच्चों देखते हैं। बहुत ही चैप्टर है बच्चों, बहुत अच्छे से हम लोग करते चले जाएंगे। आइए बच्चों थोड़ा ये प्रॉपर सबसेट को जान ले। प्रॉपर सबसेट, प्रॉपर सबसेट क्या है? प्रॉपर सबसेट और सुपर सेट, दो चीज है बच्चों हमारे पास। जैसे बच्चों मुझे ये बताइएगा आप लोग, जैसे ये हमारे पास एक सेट है एक कॉमा दो, ठीक है बच्चों, तो इसका सबसेट क्या क्या हो सकता है बच्चों?
सबसेट क्या क्या हो सकता है इस सेट का? ए बराबर मान लीजिए ये सेट दे रखा है, तो इसकी सबसेट क्या क्या हो सकती है? एक सबसेट हो सकती है इसकी सेट एक, ए, ये ये भी जो सेट है इसकी सबसेट है ना, क्योंकि इसका सारा एलिमेंट इसमें है। अच्छा बच्चों ये भी सबसेट है। अच्छा बच्चों जब फाई भी तो सबसेट है, फाई भी क्या है? एक मिनट बच्चों मुझे थोड़ा बताइएगा, ये जो फाई है, फाई भी तो इसका सबसेट है, क्योंकि फाई में कोई एलिमेंट नहीं है। तो चलो भाई कोई एलिमेंट नहीं है, ये भी तो इसमें एलिमेंट नहीं है कोई, ठीक है। देखिए फाई जो होता है, फाई हर एक सेट का सबसेट होता है। दुनिया में जितने भी सेट हैं सबके एक सबसेट होगा जिसको फाई बोलेंगे, ठीक है बच्चों। दुनिया में हर एक सेट का एक सेट होगा जिसको हम बोलेंगे फाई। फाई को हम यूनिवर्सल सेट बोलते हैं, यानी हर किसी में रहेगा वो। तो वन कॉमा टू का हमारा सबसेट क्या क्या हो जाएगा बच्चों, थोड़ा ये देखते हैं। तो वन कॉमा टू का हमारे पास सबसेट आ गया फाई। फाई अभी क्या बोले, फाई सबका सबसेट रहेगा। वन ये भी तो एक सबसेट है क्योंकि इसका, इस सेट का सारा एलिमेंट इसमें बिलोंग कर रहा है। टू, चलिए भाई ठीक है। आइए बच्चों एक और देखते हैं, एक कॉमा, एक मिनट क्या हो गया ये, चलिए बच्चों यहां से क्या देखेंगे कॉमा बच्चों, एक कॉमा एक कॉमा दो, ये भी तो इसका सबसेट है। देखिए बच्चों ये ए बराबर मेरा ए कॉमा दो दिया हुआ था, इसका सबसेट क्या क्या होगा, फाइव। फाइव क्योंकि हर किसी का सबसेट होता है तो इसका भी सबसेट होगा। वन देखिए ये भी इसका सबसेट होगा वन क्योंकि इसका सारा एलिमेंट इसमें है। टू ये भी इसका सबसेट होगा क्योंकि इसका सा, इसका सारा एलिमेंट, इसका सारा एलिमेंट इसमें है। ये भी इसका सबसेट होगा, ये भी इसका सबसेट होगा क्योंकि इसका जो सारा एलिमेंट इसका में है। ठीक है बच्चों, यहां से हमने ये देख लिया। यहां से हम एक चीज ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये सब क्या है बच्चों, सबसेट है। ये सब क्या है बच्चों, ये सब हमारा सबसेट है। अच्छा बच्चों नंबर ऑफ सबसेट क्या हो गए, यदि मेरे पास दो एलिमेंट है तो नंबर ऑफ सबसेट क्या हो गया बच्चों, यदि हमारे पास दो एलिमेंट है तो नंबर ऑफ सबसेट क्या हो गया। देखिए बच्चों नंबर ऑफ सबसेट के लिए एक फॉर्मूला होता है, आप यहां से इसको चेक कर सकते हैं। टू का पावर एन, जहां where n is the number of elements in the set. देखिए बच्चों क्या बोल रहा है यहां, यहां बोल रहा है नंबर ऑफ सबसेट जो ए बराबर मेरा एक दो दे रखा है, इसका कितना सबसेट हो सकता है।
जैसे ए बराबर मेरा दे रखा है एक, तो इसका कितना सबसेट हो सकता है, तो नंबर ऑफ सबसेट बराबर होगा टू का power n, where n in the number of element in the set, यानी इसका जो सबसेट होगा ये टू का पावर एन, एन कितने कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है, एक दो दो, यानी इसका होगा चार सबसेट होगा। तो क्या बच्चों हमने चार सबसेट निकाल लिया यहां से? क्या बच्चों हमने चार सबसेट निकाल लिया? तो नंबर ऑफ सबसेट क्या होता है, टू का पावर एन, जहां एन जो रहता है number of elements of the set रहता है। जैसे यहां से देख लो, इसका नंबर ऑफ सबसेट क्या हो जाएगा बच्चों, टू का पावर टू, क्योंकि इसमें दो एलिमेंट है, तो टू का पावर टू। ठीक है बच्चों, चलिए बच्चों मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं, देखिए इसको मिटाते हैं अभी। देखिए बच्चों इसको थोड़ा समझते हैं हम लोग अच्छे से, ठीक है बच्चों, आइए इसको थोड़ा समझते हैं हम लोग पहले, इन सब सारों को पहले मिटाना पड़ेगा। चलिए आइए, ये कौन सा इंक आ गया, चलिए ठीक है बच्चों, देखिए यहां से बच्चों हमने पाया कि जो ये है इसका कितने सबसेट हो गया, इसका चार सबसेट हो गया, क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है, टू का पावर एन, टू का पावर एन कहने का मतलब हुआ टू का पावर टू, एन बराबर नंबर ऑफ एलिमेंट्स, इसके नंबर ऑफ एलिमेंट कितना है एक दो, यानी चार। यानी बच्चों कहने का मतलब हुआ इसमें मेरा चार सबसेट है। हमें पढ़ना क्या प्रॉपर सबसेट के बारे में ना, अभी पहले सबसेट के बारे में थोड़ा समझते हैं। देखिए बच्चों यहां से हम एक चीज समझ पा रहे हैं कि फाइव भी इसका सबसेट है, वन भी इसका सबसेट है, टू भी इसका सबसेट है और वन कॉमा टू भी इसका सबसेट है। लेकिन जो बच्चों वन कॉमा टू इसका सबसेट है, वन कॉमा टू है, एक मिनट बच्चों एक मिनट, देखिए बच्चों जो ये हमारा वन कॉमा टू है, क्या ये सेट के बराबर नहीं है? क्या ये और ये इक्वल सेट है? यानी कि यहां क्या हो गया हमारा बच्चों, यहां हो गया हमारा, यहां से हम कह सकते हैं ये हमारा क्या है, ये हमारा सबसेट था, सबसेट था। तो यहां से बच्चों हम क्या समझे कि एक सबसेट बराबर मेरा हो गया, इस सबसेट बराबर मेरा हो गया सेट। बच्चों बस ये जो हो गया ये सबसेट बराबर मेरा सेट हो गया, ठीक है बच्चों। और ये जो बच्चों है प्रॉपर सबसेट में यही नहीं होना चाहिए। अब पूछेगा इसका सबसेट का नंबर पूछेगा तो आप चार बता दोगे, ठीक है, लेकिन प्रॉपर सबसेट में सारा सेट आएगा एक्सेप्ट दिस सेट, यानी एक्सेप्ट दिस सेट. कहने का मतलब हुआ प्रॉपर सबसेट में ये चारों का चारों आएगा, तीन चारों में से तीन आएगा एक्सेप्ट दिस, ये नहीं आएगा। प्रॉपर सबसेट का ये तरीका ही होता है कि जो इक्वल सेट रहता है उसको इंक्लूड नहीं करेंगे, ठीक है बच्चों। यानी कि प्रॉपर सबसेट निकालने के लिए भी हमें सेट निकालना पड़ेगा और केवल जो इक्वल सेट रहेगा उसको हम क्रॉस कर देंगे, उसको हम इंक्लूड नहीं करेंगे, ठीक है बच्चों। तो प्रॉपर सबसेट यहां से क्या क्या हो गया, इस, इसका प्रॉपर सबसेट ये ये ये, इसका सबसेट ये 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 ये, लेकिन प्रॉपर सबसेट ये ये ये, ठीक है बच्चों? यानी प्रॉपर सबसेट तीन, सबसेट चार। जिसको नहीं समझ में आ रहा बच्चों वो फिर से जाके समझिए, आइए एक बार समझ के जाके वीडियो धीरे धीरे देखिए, समझ में आएगा अच्छे से, ठीक है बच्चों? बहुत अच्छे समझा रखा है मैंने, वही चीज बोल रहा है बच्चों, देखिए देखिए बच्चों वही चीज बोल रहा है। Let A and B be two sets, माना कि ए और बी दो सेट है, ठीक है बच्चों। अगर ए बी का सबसेट है, यानी कहने का मतलब हुआ ए का सारा का सारा एलिमेंट, ए का सारा का सारा एलिमेंट बी में है। जो जो मैं बोल रहा हूं उसको आप लोग कॉपी में लिखते जाइए, ठीक है बच्चों, हिंदी में लिखिए, आप लोग फिर समझ जाइएगा। हमारे पास है दो सेट है, माना हमने दो सेट है ए बी, ए हमारा बी का सबसेट है, ए क्या है, ए हमारा बी का सबसेट है, यानी ए का सारा का सारा एलिमेंट, ए का सारा का सारा एलिमेंट बी में है, ठीक है बच्चों, और A equal to not B है। जैसे, जैसे मान लिया, यहां से थोड़ा एग्जांपल आइए देखते हैं, तो बोलेंगे A is called proper subset of B and B is called super subset of A. जैसे इस, इस एग्जांपल के थ्रू हम लोग आइए समझते हैं थोड़ा, ठीक है बच्चों, ज्यादा दिमाग नहीं लगाते हैं हम लोग। देखिए हमारे पास दे रखा है ए बराबर एक दो तीन is a proper subset of B. ये क्या दे रखा है बच्चों, थोड़ा इसको, इसको ऊपर करते, बी बराबर ये दे रखा है। देखिए बच्चों एक मिनट, चलिए हमें दे रखा है ए बराबर एक दो तीन, बोल रहा है ए बराबर एक दो तीन is proper subset of B बराबर एक दो तीन चार। देखिए यहां से इस डेफिनेशन को हम लोग थोड़ा समझेंगे। ए बराबर ये है, बी बराबर ये है, बी बराबर ये है, ठीक है बच्चों। यहां से थोड़ा बताइएगा आप लोग, क्या ए बी का सबसेट है? बताइए बच्चों, ए बी का सबसेट है? सबसेट होने का क्या क्राइटेरिया होता है? Each and every element of A belongs to B. तो क्या ए का सारा का सारा एलिमेंट एक दो तीन, एक दो तीन, ए का सारा का सारा एलिमेंट बी में है, तो कह सकते हैं बच्चों A is a subset of B, ठीक है बच्चों। अच्छा एंड, एंड थोड़ा समझिएगा ध्यान से, ए बराबर बी है, एक है इसमें, एक है इसमें, दो है इसमें, दो है इसमें, तीन है इसमें, तीन है इसमें, ठीक है, एक है, एक है, एक, दो है, दो है, तीन है, तीन है, चार है, इसमें चार है बच्चों, इसमें चार है, लेकिन इसमें चार है बच्चों, सेट बी में चार है लेकिन सेट ए में चार नहीं है, तो A equal to not B हो जाएगा। अच्छा बच्चों अब मुझे ये बताइए, आप लोग थोड़ा सा इधर समझिएगा, आइए इतना हो गया, आप लोग समझ गए इतना, चलिए थोड़ा सा आप लोग इधर से और थोड़ा सा समझिएगा, मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश कर रहा हूं थोड़े अच्छे से, थोड़ा आइएगा तो इधर देखिए, ये जो एग्जाम्पल इससे हमने क्या समझा, ए जो है बी का सबसेट है और ए बराबर नॉट बी है। तो बच्चों ऊपर भी तो यही बोल रहा है, A and B are two two sets. चलिए ए और बी मेरे पास दो सेट है, ठीक है। If A is a subset of B, A is a subset of B, A equal to not B, A equal to not B, then A is called proper subset. तो क्या इसको हम बोल सकते हैं प्रॉपर सबसेट? जो ये है मेरा ए है, यहां से देखिए इस एग्जाम्पल से ही समझिए, तो यहां से कह सकते हैं ए जो है हमारा प्रॉपर सबसेट है बी का, और बी को, इस बी को क्या बोल देंगे, सुपर सबसेट, सुपर सेट। देखिए कहने का मतलब हुआ यदि मेरे पास दे रखा है ए बराबर एक दो तीन, तो ये जो ए है बी का सबसेट है और ए बराबर नॉट बी है, तो जो ए है वो हमारा प्रॉपर सबसेट हो गया किसका, बी का, क्योंकि अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन। और ये जो बी है हमारा, ये जो बी है हमारा, ये जो बी है हमारा, ये हो जाएगा हमारा सुपर सेट। यहाँ ए हमारा सबसेट, बी हमारा सुपर सेट। तो बच्चों ओवरऑल हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ए ये लिखा हुआ है A is a proper subset of B, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ये होता है प्रॉपर सबसेट का साइन। बच्चों इसमें थोड़ा ध्यान रखिएगा, इसको पढ़ा जाता है प्रॉपर सबसेट, ध्यान रखिएगा थोड़ा, इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है। इसको पढ़ा जाता है प्रॉपर सबसेट, और बच्चों इसको पढ़ा जाता है, नीचे में एक बिछा दिया जाता है, इसको पढ़ा जाता है सबसेट। इन दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बच्चों, ठीक है बच्चों। इसको प्रॉपर सबसेट, इसको सबसेट। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। प्रॉपर सबसेट भी बच्चों एक तरह का सेट होता है, प्रॉपर सबसेट भी बच्चों एक तरह का सबसेट होता है, लेकिन उसमें केवल इक्वल सबसेट, जो सबसेट सेट के इक्वल रहता है उसको हम निकाल देते हैं। थोड़ा सा और समझिए बच्चों, शुरू से समझिए। प्रॉपर सबसेट भी एक तरह का सबसेट होता है, लेकिन केवल उस सबसेट में जो इक्वल सबसेट रहता है सेट के, उसको हम बाहर निकाल देते हैं। चलिए बच्चों, तो यहां से कहने का मतलब हुआ नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट क्या हो जाएगा बच्चों, टू का पावर एन। टू का पावर एन क्या होता है बच्चों हमारा नंबर ऑफ सबसेट, और प्रॉपर सबसेट एक कम रहेगा उससे, तो two, two power power n minus one. ये क्या हमारा बच्चों नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट। बच्चों जिसे समझ में नहीं आ रहा हो जाके शुरू से देख के आइए तभी समझ में आएगा, अदरवाइज उन्हें समझ में नहीं आएगा। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं थोड़ा, आइए इसको थोड़ा आगे देखते हैं। Proper subset is denoted by, ये इससे डिनोट करते हैं हम लोग, ठीक है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए बच्चों इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है मैं थोड़ा देखिएगा तो। Find the subset and proper subset of set A बराबर एक दो तीन। अच्छा बच्चों यहां से आप लोग मुझे थोड़ा बताइएगा नंबर ऑफ सबसेट क्या हो जाएगा, थोड़ा सा मैं लिख देता हूं ऊपर में ही। नंबर ऑफ सबसेट क्या हो जाएगा बच्चों, पहले थोड़ा ये लिख देता हूं। नंबर ऑफ सबसेट क्या हो जाएगा बच्चों, टू का पावर एन बराबर, एन क्या होता है नंबर ऑफ एलिमेंट, तो टू का पावर एक दो तीन, तीन एलिमेंट है तो तीन, टू का पावर थ्री बराबर two into two into two, two two जा फोर टू जा एट, एट आ गया बच्चों। देखिए टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, यानी कि हमारा जो नंबर ऑफ सबसेट होगा ये एट होगा। अच्छा नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट क्या होता है बच्चों, नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट, एक मिनट बच्चों बहुत ही चैप्टर है, इसको हम लोग बहुत अच्छे से करते हुए चले जाएंगे, ठीक है बच्चों, पता भी नहीं चलेगा आपको। नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट क्या होगा बच्चों, प्रॉपर सबसेट क्या होता है बच्चों, प्रॉपर सबसेट भी सबसेट्स होता है केवल उस सबसेट को निकाल के जो सबसेट इस सेट के बराबर है। तो यानी एक सबसेट को हम बाहर निकाल देंगे, नंबर ऑफ सबसेट में से एक को बाहर निकालेंगे देंगे, वही हमारा प्रॉपर सबसेट हो जाएगा। चलिए आइए देखते हैं थोड़ा सा। तो बच्चों नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट क्या हो जाएगा, टू का power n minus one, two का पावर एन यानी एट माइनस वन बराबर सेवन। तो बच्चों मेरे पास प्रॉपर सबसेट की संख्या सेवन है, सबसेट की संख्या एट है, ठीक है बच्चों। चलिए अब थोड़ा प्रॉपर सब, सबसे पहले हम लोग सबसेट निकालते हैं अब इसका। आइए देखते हैं सबसेट कैसे निकलेगा। देखिए बच्चों सबसेट कैसे निकलेगा। सबसे पहले कोई सा भी सेट है, जैसे मेरे पास सेट ए का सबसेट पूछ रहा है, ठीक है। तो बच्चों ये देखिए जो सेट ए का सबसेट पूछ रहा है तो इसमें कुछ आए चाहे ना है ना आए, सबसे पहले क्या आएगा बच्चों, Subsets. इसको ऐसे लिखेंगे Subsets ऑफ सेट ए, क्या हो जाएगा बच्चों, सबसेट ऑफ सेट ए। देखिए बच्चों सबसेट ऑफ सेट ए में मेरा आ जाएगा, सबसे पहले फाइव लिखेंगे, एक लिखेंगे, इस एलिमेंट को एक सेट बना देंगे, दो को एक सेट बना देंगे, तीन को एक सेट बना। ये सब कौन सा सेट है, ये तो सिंगलटन सेट है, बता रखा है पीछे जाके पीछे देखिए। एक कॉमा दो को ले सकते हैं, दो कॉमा तीन को लेंगे, एक को, तीन कॉमा एक को लेंगे, और लास्टली लेंगे एक कॉमा दो कॉमा तीन को। चलिए बच्चों गिन के बताइए कितने नंबर ऑफ सबसेट हो गए। बच्चों गिन के बताइए कितने नंबर ऑफ सबसेट हो गए। एक रे बच्चों, दो रे बच्चों, तीन रे बच्चों, चार पाँच छः सात आठ, आठ आ गए रे बच्चों। ये हो गया हमारा Subsets. अच्छा ये हो गया हमारा Subsets ऑफ सेट ए, आठ हो गया, ठीक है बच्चों, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ। अच्छा बच्चों नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट क्या हो जाएगा, प्रॉपर सबसेट में ये सारे सबसेट रहेंगे प्रॉपर सबसेट में ये सारे सबसेट रहेंगे एक्सेप्ट दिस। क्या बोला बच्चों? प्रॉपर सबसेट में ये सारे सेट रहेंगे केवल इसको छोड़ के, क्योंकि एक दो तीन is equal to set A है, जो कि डेफिनेशन के अकॉर्डिंग नहीं होना चाहिए। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। आप लोगों को नोट डाउन करना है तो नोट डाउन कर लो, अदरवाइज, अ, नोट डाउन कर लो, ऐसे नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो बच्चों, ये सब देखिए एनसीईआरटी के एग्जाम्पल था। ठीक है बच्चों, चलिए यही लिखा हुआ है, बता रखा है मैंने पहले, फाई और नल सेट ये subset of each and every set बता रखा है पहले। चलिए फाई भी क्या होता है, phi null set empty set, सब क्या होता है, सारा इंपटी सेट होता है। फाई क्या होता है, फाई एक इंपटी सेट है, फाई को नल सेट भी बोला जाता है। इस फाई को हम इंपटी सेट बोले, नल सेट बोले, वॉइड सेट बोले, सब बात एक ही है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन के ओर थोड़ा देखते हैं। तो आइए तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहा है बच्चों। देखिए कंसीडर द सेट, क्या बोल रहा है, consider the set phi, phi एक सेट है, ए बराबर एक दो, बी बराबर मेरा दे रखा है ये, सी बराबर एक दो। पूछ रहा है क्या insert the symbol proper subset और not proper subset between the each of the following. पूछ रहा है क्या हम लोग को ये साइन और ये साइन लिखना है। ये साइन किसका है बच्चों, जाके पीछे कॉपी खोल के देखिए या वीडियो को पीछे करके देखिए। ये जो हमारा साइन है ये हमारा प्रॉपर सबसेट का साइन है। किसका साइन है बच्चों, प्रॉपर सबसेट का साइन है। ये डज नॉट प्रॉपर सबसेट। तो बच्चों यहाँ फाई क्या लिखेंगे बच्चों, अभी बताया मैंने, प्रॉपर सबसेट वो सारे सेट होते हैं, सारे सबसेट होते हैं केवल इक्वल सेट के बरा-, बराबर को छोड़ के, ठीक है। प्रॉपर सबसेट वो सारे सेट होते हैं केवल इक्वल सेट्स Subsets को छोड़ के, यानी कि जो सबसेट सेट के बराबर है उसको छोड़ के बाकी सारे सबसेट होते हैं। तो बच्चों यहां से बोल रहा है phi is a subset of B, तो फाई तो हर किसी का सबसेट होता है बच्चों, फाई तो हर किसी का सबसेट होता है, प्रॉपर सबसेट होता है। तो यहां से क्या लिख देंगे बच्चों, it is a proper subset लिखेंगे बच्चों। क्या लिखेंगे बच्चों, it is a proper subset. चलिए क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। आइए पहले क्वेश्चन नंबर पूरा लिख ही ले। चलिए तो बच्चों यहां से हम लोग पहला क्वेश्चन क्या लिख सकते हैं, phi is a proper subset of B, A is a subset of B पूछ रहा है। बी क्या है बच्चों, ए में एक है, ठीक है बच्चों, बी में भी एक है, ठीक है, ए में तीन है, बी में तीन नहीं है, तो क्या होगा बच्चों, ये प्रॉपर सबसेट नहीं होगा। प्रॉपर सबसेट भी तो सबसेट ही होता है ना, तो सबसेट होने का क्राइटेरिया क्या है, each and every element of A belong to each and every element of B.
Each and every element of set A belongs to some elements of B, तो जो कि यहाँ नहीं है क्योंकि एक बिलोंग कर रहा है लेकिन जो तीन है, तीन इसमें नहीं है, तो यहाँ से क्या लिखेंगे बच्चों, is not a proper subset of B. एक ऐसे ही चेक करेंगे, एक कॉमा तीन है, इसमें भी एक कॉमा तीन है, चलो बच्चों तो ये हो जाएगा subset of, proper subset of C. B को चेक करेंगे बच्चों, एक कॉमा पाँच कॉमा नौ, एक कॉमा पाँच कॉमा नौ, ठीक है बच्चों, तो ये भी हो जाएगा हमारा प्रॉपर सबसेट। ठीक है बच्चों, अब इसको आगे बढ़ते हैं। आप लोग इसको समझिएगा धीरे धीरे, समझ में नहीं आएगा आप लोग वीडियो को थोड़ा स्लो करके देखिएगा, आगे समझ में आ जाएगा, सब बहुत ईजी है। इसमें बच्चों क्या बोल रहा है थोड़ा देखिएगा, ये तो सारा एनसीईआरटी का आपका क्वेश्चन है, आप लोग करिएगा सबको, ठीक है। लेट ए बराबर ए ई आई ओ यू मेरा दे रखा है, देखिए बच्चों क्या दे रखा है, ए बराबर ए ई आई ओ यू एंड बी बराबर ए बी सी डी। पूछ रहा है क्या ए बी का सबसेट है, पूछ रहा है क्या ए बी का सबसेट है, नहीं। आंसर भी दे रखा है नहीं तो क्यों, यदि हाँ तो क्यों। फिर पूछ रहा है क्या बी ए का सबसेट है, नहीं तो, तो क्यों। चलिए आइए देखते हैं थोड़ा सा, हमें चेक क्या करना है, क्या ए बी का सबसेट है कि नहीं। ए बी का सबसेट होने के लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, यदि ए बी का सबसेट होगा तो क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, ए का सारा का सारा एलिमेंट बी में होना चाहिए। यदि ए बी का सबसेट होगा तो ए का सारा का सारा एलिमेंट बी में होना चाहिए। चलिए देखते हैं, ए में मेरा क्या दे रखा है बच्चों, ए, बी में चेक करते हैं, बी में भी है, ठीक है। इसमें ई है, इसमें ई है, ए में ई है लेकिन बी में ई नहीं है, तो यहां से हम क्या देख रहे हैं, ईच एंड लिखे, each and every element of, each and every element of A is not an element of, not an element of B. क्यों बच्चों, बी क्या सारा एलिमेंट नहीं है, जैसे देखिए ए तो ए में है, ठीक है, लेकिन ई, ई बी में नहीं है, ई ए में है लेकिन बी में नहीं है, तो यही हुआ ना, each and every element of set A is not an element of B, यानी जो ए का जो ई है, ई जो है ए का एलिमेंट है लेकिन ई बी का एलिमेंट नहीं है, तो of course each and every element of A is not an element of B. जब इतना है तो कह सकते हैं hence, hence A is not a subset. क्या बच्चों सबसेट का साइन यही ना है, A is not a subset of B, ये सबसेट का साइन है ना, और इसका मतलब क्या होता है, is not a subset of B. इसको कैसे पढ़ेंगे, A is not a subset of B. और रीजन क्या दिया हमने, because each and every element of set A is not an element of set B, hence A equal to not B. उसी तरह से क्वेश्चन नंबर दूसरा तरफ क्या बढ़ते हैं बच्चों, आइए दूसरे में देखते हैं।
दूसरा में क्या बोल रहा है बच्चों हम लोग को, इसको थोड़ा सा एक लाइन खींच देते हैं बीच में, ठीक है बच्चों, आइए देखते हैं। दूसरा में क्या बोल रहा है बच्चों, is B is subset of A. अब चेक करना है क्या जो बी है ए का सबसेट है कि नहीं, यदि हाँ तो क्यों, यदि नहीं तो क्यों। देखिए बी में क्या दे रखा है बच्चों, A, A B C D, A. यदि बी जो है ए का सबसेट होगा तो बी का सारा का सारा एलिमेंट ए में होना चाहिए। यदि बी ए का सबसेट होगा तो बी का सारा का सारा एलिमेंट ए में होना चाहिए, ठीक है बच्चों। यदि बी ए का सबसेट नहीं होगा तो बात अलग है। चलिए देखते हैं, यहां हमारा बच्चों दे रखा है ए, बी में हमारा ए है तो ए है, इसमें भी ए, इसमें भी है, ठीक है बच्चों सही है। बी में मेरा दे रखा है बी, क्या बी इसमें है? बी इसमें है लेकिन बी इसमें नहीं है, यहां भी वही लिखेंगे, each and every element of B is not an element of A. तो क्या लिखेंगे बच्चों, hence, hence each and every element of B, B का सारा का सारा एलिमेंट ए में नहीं है, तो क्या लिखेंगे, B is not a subset of A, it is the sign of subset. थोड़ा सा इधर एक मिनट देखिए क्या लिखेंगे बच्चों, B is not a subset of A. ये हमारा आंसर हो गया, दोनों में रीजन भी हमने दे दिया। चलिए बच्चों नोट डाउन कर लीजिए, वरना मैं आगे बढ़ता हूं। चलिए बच्चों आगे बढ़ता हूं, क्वेश्चन नंबर 11 की ओर देखते हैं बच्चों क्या है। देखिए क्या बोल रहा है बच्चों इसमें, let A B C be three set, A B और सी तीन सेट है। क्या बच्चों, ए बी और सी जो है तीन सेट है, और दे रखा है ए बिलोंग्स टू बी, ठीक है बच्चों। चलो मैं मानता हूं एक पल के लिए ए बराबर दे रखा है और बोल रहा है and B is a subset of C, proper subset, proper subset. क्या ए प्रॉपर सबसेट होगा सी का कि नहीं, ये बताना है हम लोग को। आइए देखते हैं। देखिए हम बोलते हैं नहीं होगा, क्यों, एक एग्जाम्पल देते हैं, एग्जाम्पल से समझिए। जैसे मान लो हमने ए बराबर रख लिया 1, ठीक है बच्चों, ए बराबर हमने रख लिया 1, और ये जो बच्चों है, अच्छा जब ए बराबर वन रखेंगे और यहाँ क्या बोल रहा है, यहाँ थोड़ा ध्यान दीजिएगा, गौर देने की गौर करने की बातें हैं। बिलोंग्स टू बोल रहा है बच्चों, बिलोंग्स टू बोल रहा है, बिलोंग्स टू बोल रहा है, गौर करने की बातें हैं, बिलोंग्स टू बोल रहा है, ठीक है। यानी का, यानी कि बिलोंग्स टू, यानी ए बिलोंग्स टू बी, ठीक है बच्चों, यानी ए बराबर मेरा ये दे रखा है तो बी बराबर मेरा क्या हो जाएगा, बी बराबर हम मान लेते हैं एक कॉमा दो, ऐसे दो। आइए बच्चों इसके बराबर दो मान लिया हमने, ये मान लिया हमने क्या, ये हमने मान लिया बी बराबर ए बराबर मेरा। अब देखिए इस सारे कंडीशन को चेक करते हैं। ए बराबर हमने मान लिया एक, बी बराबर मान लिया हमने ब्रैकेट के अंदर, ब्रैकेट में ये दो दे दिया, ठीक है। मानो ये जो है ना ब्रैकेट के साथ ये पूरा एक एलिमेंट है, इसको पूरा हम एक एलिमेंट मानेंगे। एलिमेंट को कुछ भी लिख सकते हैं ना बच्चों सेट के अंदर, इसको पूरा हम एक एलिमेंट मानेंगे, ध्यान देने वाली बात है ये चीज, ठीक है। तो यहां से बच्चों हम कह सकते हैं, इस वाले से हम कह सकते हैं कि ये जो है एक बिलोंग्स टू बी कह सकते हैं ना, या फिर ऐसे ही बोल सकते हैं टू बिलोंग्स टू बी, ये बोलते हैं ना। उसी तरह से इसमें भी हो जाएगा, ये ब्रैकेट वाला बिलोंग्स टू बी। चलिए अच्छा बच्चों, ये जो ब्रैकेट वाला बिलोंग्स टू बी है, ये करली ब्रैकेट के अंदर वन क्या है, ए है। देखो ये माना है ना हमने, यानी ए बिलोंग्स टू बी है बच्चों, है। कहने का मतलब हुआ मेरा ये, यदि हम ये दोनों एग्जाम्पल लेते हैं तो ये मेरा सेटिस्फाई कर रहा है, A belongs to B and B is a subset of C. और मान लेते हैं एंड मान लो सी बराबर हमने एक सेट मान लिया एक कॉमा दो कॉमा तीन, ठीक है बच्चों, सी बराबर एक सेट मान लिया। तो यहां से हमने पाया ए बिलोंग्स टू बी, ठीक है, ए बिलोंग्स टू बी। अब यहां से क्या दे रखा है, B is a sub proper subset of C. थोड़ा सा देखिएगा, ध्यान देने वाली बात है, यहां पर थोड़ा समझने में थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन आप रिमाइंड करके वीडियो देखिएगा। B is a sub proper subset of C, B जो है सी का प्रॉपर सबसेट है, ठीक है बच्चों। तो यहां जो है हमारा प्रॉपर सबसेट होने का तरीका है, सारा का सारा एलिमेंट सी में रहना चाहिए, ये ये, ठीक है बच्चों, प्रॉपर सबसेट है, है बच्चों प्रॉपर सबसेट, बच्चों प्रॉपर सबसेट है, हाँ जी है, ठीक है बच्चों, ये हमारा प्रॉपर सबसेट है।
आप बच्चों इसमें से आप एक काम कर सकते हो, आप इसमें से ले लो, चलिए ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। ये जो है हमारा, ये हमारा प्रॉपर सबसेट है बच्चों। इसमें आप बच्चों ले लो आ, वन, ठीक है, ठीक है, वन, ठीक है बच्चों, ठीक है। आइए देखते हैं आगे। ये जो है बी हमारा सी का प्रॉपर सबसेट है, यहां से हम ये भी पाए B is a proper subset of C, ठीक है बच्चों। अब क्या, अब क्या हमें चेक करना है ए सी का सबसेट है कि नहीं, ए सी का प्रॉपर सबसेट है कि नहीं, ठीक है बच्चों। ए में मेरा क्या दे रखा है, एक, इस एक को देखिए, इस एक को, क्या सी में एक है मेरा? Each and every element of set A does not belong to set C, यानी कि एक जो है सेट सी से बिलोंग नहीं कर रहा है, लेकिन एक सेट ए से बिलोंग कर रहा है, तो क्या कह सकते हैं बच्चों, ए जो है प्रॉपर सबसेट नहीं है। तो क्या is it true that A is a proper subset of C? नहीं, A is not a proper subset of C. Example में हम लोग दे दिया, एग्जाम्पल क्या हो गया आप लोग को, एक मिनट आप लोग थोड़ा समझ में नहीं आएगा तो आप लोग एक बार और देखिए। आप लोग ए बराबर ये रख लीजिए एग्जाम्पल एक, बी बराबर आप रख लो एक कॉमा दो, एंड सी बराबर आप रख लो एक कॉमा दो कॉमा तीन। अब आप इन तीनों एग्जाम्पल रख के इस वाले पूरे कंडीशन को चेक करो, आंसर आ जाएगा आपका। नहीं आएगा तो फिर कमेंट में पूछिएगा, ठीक है बच्चों। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं हम लोग। मैं पीछे बता दिया हूँ, आप लोग जाकर रिमाइंड करके वीडियो देखिए, बहुत अच्छे समझा रखा है, बहुत समझ में आएगा। हम लोग पढ़, बच्चों पढ़ेंगे अब intervals के बारे में, ठीक है बच्चों। हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे intervals के बारे में, इंटरवल क्या होता है, और सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे बच्चों क्लोज इंटरवल के बारे में। आइए थोड़ा देखते हैं क्लोज इंटरवल, क्लोज इंटरवल के बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। थोड़ा सा इधर से आप लोग ध्यान दीजिएगा, एक मिनट मैं थोड़ा यहाँ से कुछ कलाकारी कर देता हूँ, ठीक है बच्चों। चलिए, माना ये आपको नहीं दिख रहा है कुछ, ठीक है बच्चों। चलिए थोड़ा सा यहां से देखते हैं। हमारा ये दे रखा है क्लोज इंटरवल हमारे पास। अच्छा, इंटरवल को हमेशा रियल नंबर के सेट को इंटरवल में लिखते हैं, ठीक है बच्चों। ये हमारे पास दे रखा है x है, और x इस प्रकार से है कि x बिलोंग कर रहा है set of rational real number से, एंड जो x है वो इस प्रकार से है, x किस प्रकार से है बच्चों, x जो है वो इस प्रकार से है कि या तो x पाँच के बराबर है या पाँच से बड़ा है। जो x है या तो पाँच के बराबर है या पाँच से बड़ा है, और, और जो x है या तो आठ के बराबर है या आठ से छोटा है। तो यानी इसको हम इंटरवल में, ये भी एक तरह का इंटरवल है, जो x है या तो वो पाँच है या पाँच से बड़ा है, और जो x है या तो वो आठ है या तो आठ से छोटा है बच्चों। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग लिखेंगे इंटरवल में। जब भी ये ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन रहे तो हम ये वाला, ये वाला ब्रैकेट का यूज करेंगे और लास्ट में फाइव कॉमा एट लिख देंगे। ये ब-, और ये जब भी ये, ये वाला bracket less than equal to रहे, ग्रेटर देन इक्वल टू रहे, तो ये वाला ब्रैकेट यूज करेंगे। तो बच्चों इसको हम इस पूरे को एक मिनट, इस पूरे को हम, इस पूरे को हम ऐसे लिख सकते हैं। ये जो पूरा सेट है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, इसको थोड़ा समझिएगा आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओपन इंटरवल क्या होगा बच्चों, जैसे ओपन इंटरवल वैसे इंटरवल को बोलते हैं जिसमें ये जो पाँच है एंडिंग पॉइंट इंक्लूड ना हो। जैसे इसमें क्या बोल रहा है, x जो है पाँच और आठ के बीच में है। पाँच और आठ के बीच में कहने का मतलब है जो x है, x ना ही पाँच है ना ही आठ है, क्योंकि x देखो दिया हुआ है x is greater than five, x is greater than five, यानी x पाँच नहीं है, x is greater than पाँच, x जो है पाँच से बड़ा है and x is less than eight. तो इसको हम ऐसे शो करते हैं, ये देखिए तरीका है शो करने का, इसको हम ऐसे शो करते हैं, जब नॉट इक्वल टू रहे, केवल ये रहे, ग्रेटर देन लेस देन रहे, तो इसमें हम ये वाला साइन यूज करते हैं, ये वाला पैरेंथेसिस यूज करते हैं, यानी ये वाला ब्रैकेट यूज करते हैं, स्मॉल ब्रैकेट। यदि दोनों तरफ से क्लोज्ड है, क्लोज रहने का मतलब कि दोनों तरफ से less than equal to greater than equal to रहे, तो ये वाला करेंगे। और यदि दोनों तरफ से केवल ग्रेटर देन इक्वल टू रहे तो ये वाला करेंगे, ग्रेटर देन और लेस देन रहे तो ये वाला ब्रैकेट का यूज करेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए बच्चों देखिए ये सब चीजें थोड़ी बहुत याद करनी पड़ेगी आप लोग को, आप लोग थोड़ी बहुत समझिए, समझना पड़ेगा। सेमी क्लोज्ड बोल रहा है तो सेमी क्लोज्ड क्या हो गया बच्चों, यानी सेमी क्लोज्ड सेमी ओपन, यानी क्लोज्ड भी है और ओपन भी है, यानी क्लोज्ड भी है ओपन भी है, ये इसको पढ़ा जाता है क्लोज्ड। ये कि ये जो ब्रैकेट है इसको पढ़ा जाता है क्लोज्ड ब्रैकेट, क्लोज्ड, इसको पढ़ा जाता है open bracket, open bracket. Semi close semi open, यानी ये क्लोज्ड है ये ओपन है, तो यानी आधा खुला आधा बंद। चलिए आगे देखते हैं।
बच्चों बहुत इजी चैप्टर ये हमारा, ठीक है बच्चों, इसको धीरे धीरे आप लोग थोड़ा बहुत समझिएगा। चलिए देखिए सेम है जो मैं बताया वो है। ये क्या था, ये क्लोज था, ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होता है, क्लोज्ड। तो क्लोज के लिए हमने साइन क्या रखा है, क्लोज में फाइव रखा। ये देखिए ओपन है क्योंकि केवल ग्रेटर लेस देन है, लेस देन का साइन है, तो एट में हमने ये किया, यही किया हमने, क्लोज्ड ओपन, ये हो गया सेमी क्लोज सेमी ओपन, क्योंकि आधा खुला है आधा बंद पड़ा है। ये देखिए बच्चों सेट को रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ठीक है। चलिए इसमें क्या दे रखा है बच्चों, semi semi open semi closed. देखिए ये ओपन है, ये क्लोज्ड है, तो सेमी ओपन सेमी क्लोज्ड, इसको क्या लिखेंगे फाइव कॉमा एट, ठीक है बच्चों, ऐसे है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिप्रेजेंटिंग intervals ऑन नंबर लाइन। देखिए बच्चों एक चीज मैं आपको पहले बता देना चाहता हूं, चलिए आइए थोड़ा देख लेते हैं इसको। जहां पर भी थोड़ा इसको ऐसे देखिए बच्चों, जहां पर भी ये ब्लैक होल रहा है, ब्लैक होल रहा है, ए सॉरी ये कौन सा मैंने होल दे दिया, जहां पर भी ये ब्लैक होल रहा है, जहां पर भी ये ब्लैक होल रहा है, ब्लैक होल का मतलब होता है क्लोज इंटरवल। ब्लैक होल का मतलब क्या होता है, क्लोज इंटरवल। ब्लैक होल का मतलब क्लोज इंटरवल, बुक में भी आपको रहेगा ब्लैक होल, ब्लैक होल और नंबर लाइन का मतलब क्लोज इंटरवल, ठीक है बच्चों। आप लोग क्वेश्चन करिएगा तो आपको अच्छे समझ में आएगा। व्हाइट होल का मतलब, व्हाइट होल का मतलब ओपन इंटरवल, ओपन इंटरवल। आप लोग आगे आगे समझा समझा दूंगा मैं, तो आगे आप लोग को समझ में आ जाएगा, ठीक है बच्चों। ये याद रखिए, ब्लैक होल का मतलब क्लोज इंटरवल, व्हाइट होल का मतलब ओपन इंटरवल। चलिए ये मेरा, ये मेरा क्या है बच्चों, ये हमारा क्लोज इंटरवल, ऐसे ला, नंबर लाइन पर शो करते हैं। देखिए ये व्हाइट होल क्या था, ये था हमारा ब्लैक होल, तो ब्लैक होल में हमने ऐसे यूज करा। ये भी था हमारा ब्लैक होल, तो इसमें ऐसे यूज करा। ये क्या है, क्लोज इंटरवल है, ठीक है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हमारा बच्चों ओपन इंटरवल, देखो व्हाइट होल है, कौन सा होल है, व्हाइट होल है, व्हाइट होल में ये वाला ओपन इंटरवल है, व्हाइट होल है, अभी बताया ना व्हाइट होल में ये वाला, ये कौन सा इंटरवल है बच्चों, ये हमारा ओपन इंटरवल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बच्चों हमारा सेमी क्लोज सेमी ओपन है, देखो ये ब्लैक वाला क्लोज्ड, ये वाला ओपन, यानी सेमी क्लोज्ड, सेमी क्लोज्ड आधा बंद आधा बंद खुला, सेमी क्लोज्ड, और ये क्या है बच्चों, सेमी ओपन, सेमी ओपन, ठीक है बच्चों। चलिए।
क्या बच्चों? Semi close and semi open. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्या है बच्चों? सेमी ओपन और सेमी क्लोज्ड। ये देखो खुला है, ये बंद है, यानी सेमी ओपन सेमी क्लोज। ठीक है बच्चों आगे बढ़ते हैं। बस ये तो समझना है, बस ये सब चीज करने की जरूरत नहीं है। चलिए अब हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे Power set और universalset के बारे में, लेकिन आज हम लोग केवल Power set के बारे में ही डिस्कस कर पाएंगे क्योंकि वीडियो लेक्चर बहुत बड़ा बन जाएगा और universalset बहुत छोटा है, बट मैंने इसमें डिस्कस नहीं किया। अगला चैप्टर, अगला जब वीडियो लाऊंगा उसमें डिस्कस कर दूंगा। ठीक है बच्चों, और आप लोग ऐसे ही देखते रहिए, मेरे को ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। हम लोग देखते हैं Power set। Power set देखो बच्चों कुछ नहीं है, बस नाम Power set है, पावर पावर इसमें कुछ नहीं है। <laughs> नहीं बच्चों पावर है, Power set। Power set में बस, बस आप इतना रखिए, यदि आपको किसी सेट का Power set पूछ रहा है तो बस आप लिख दीजिएगा set of all subsets is called power set. Power set बच्चों कुछ नहीं है। जैसे मान लीजिए आपको दे रखा है ए बराबर एक सेट दे रखा है एक कॉमा दो, आपको पूछ रहा है कि आपको कि एक बराबर एक कॉमा दो का Power set बताइए, तो आपको कुछ नहीं करना है, इसका पूरा पहले सबसेट लिखना है। जीरो एक कॉमा दो का सबसेट क्या होगा, पहले फाइव आएगा, फिर आएगा वन, फिर आएगा टू, फिर आएगा तीन। ये हो गया हमारा स-, सबसेट हो गया। Power set क्या हो जाएगा बच्चों, ये सबसेट का सेट कर दो, बस दो ऐसे लगा दो, ये हो गया हमारा Power set हो गया। Set of all subsets is called power set, set of all subset is called power set हो गया, यही हो गया, यही हो गया हमारा पीए हो गया। इसको शो कैसे करेंगे, पीए Power set ए, ये हो गया। चलो बच्चों थोड़ा आगे आइए देखते हैं आगे, इसको समझ में नहीं आया और वीडियो को थोड़ा स्लो करके देखे, कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से देखें। चलिए set of all subset is called power set, अभी दो मिनट पहले बताया हमने। जैसे आपसे कोई पूछे Power set एक कॉमा दो का भी बताया हमने, एक कॉमा दो का Power set पहले सबसेट लिखा फाइव एक दो एक दो और लास्ट में ये दो पैरेंथेसिस लगा दिया, ठीक है, ये हो गया हमारा Power set। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। अरे बच्चों बहुत इजी है, ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, थैंक यू बच्चों, thanks for watching, keep watching and learning बच्चों, और आप लोग ऐसे ही लाइफ में धीरे धीरे आगे बढ़ते रहो, ठीक है बच्चों।